नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है करंट चाचा के इस एपिसोड में। आइए आज देखते हैं कि हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट रहा होगा न्यूज में भी और क्या चीजें हम उसमें से निकाल सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस सेशन में। I hope you can hear me out. आप तक आवाज जा रही है? अगर जा रही है तो एक बार हाँ कर दें कि आप सब सुन पा रहे हैं। आवाज आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो काफी लोग हम लोग से जुड़े रहे हैं और हम लोग चाह रहे हैं कि आप भी हमसे जुड़े रहें ऐसे ही, और जब आपका बढ़िया से एक सिलेक्शन हो जाएगा तो हम आपकी फोटो डिमांड करेंगे। तो आज वो फोटो तैयार रखिएगा जो आप हमें देने वाले हैं आगे चल के। बेहतरीन ऑफर अभी एक चल रहा है, तो जिनको हम लोग के साथ जुड़ना है to take the whole course, 50% तक अभी आपको ऑफ मिल सकता है और ये मिलेगा आपको सीएमसी कोड पर। तो हमारे पास आरंभ बैच है जो कि 1 ईयर के लिए है। We have got foundation batch for 2 years. तो आप इनमें से किसी में भी जुड़ सकते हैं। 29 जून से ये बैच चालू हो रहा है, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और सीएमसी कोड का लाभ ले सकते हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि ये हमारा प्रॉमिस है कि आप prelims, मेंस, इंटरव्यू पे किसी भी स्टेप पे अगर जरा सा भी ऊपर नीचे होता है तो हम लोग आपके साथ रहेंगे, आपको एक्सटेंशन भी देंगे ताकि आप और पढ़ सके हमारे साथ। मेंस जो लोग दे रहे हैं इस बार, आपके अगर वो संपर्क में है तो उनको जरूर बोलिएगा कि they can try to learn something from this. Content को बहुत ही अलग फॉर्मेट में यहाँ दिया जा रहा है तो उन लोगों को फायदा मिलेगा। <clears throat> UPSC मार्गदर्शक हमारा एक नया चालू है प्रोग्राम जिसमें मेंटरशिप सपोर्ट मिलेगा। तो कुछ फी है उसकी, जैसे कि 2777 फॉर 3 मंथ्स, 1:1 अगर चाहिए तो। अगर आप में से किसी को भी लगता है तो एक तो स्कैन करके आप इसमें जा सकते हैं और यहाँ सीएमसी का कोड आप दे सकते हैं। चलिए चालू किया जाए आज का सेशन। उम्मीद है very very good morning to everyone, very good morning. तो सुविचार हो जाए आज का, कहते हैं कि सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभौ जया जाओ। मतलब सुख दुखे समय कृत्वा जया जाओ लाभा लाभौ। तो आप हार रहे हो, जीत रहे हो, लाभ हो रहा हो, लाभ ना हो रहा हो, सुख आ रहा हो, दुख आ रहा हो, आपको एक ही तरह से बिहेव करना है। मतलब आपको अपना जो व्यक्तित्व इतना स्ट्रांग रखना है कि आप एक तरह से ही लग रहे हैं। ये नहीं दुख आते ही मतलब आप भयानक रोने लगे और सुख आते ही इतना हंस रहे हैं कि कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे। तो एक, एक संयम बना के रखना है, हमें एक बैलेंस बना के रखना है और यही लाइफ शायद जब आप बैलेंस बना के रखेंगे तो बेहतर चल पाएगी। चलिए चालू करते हैं सेशन। उम्मीद है आप लोगों तक आवाज बहुत अच्छे तरीके से पहुंच रही होगी। Good morning, good morning everyone, good morning. पहला टॉपिक आप सभी के सामने आ रहा है और ये टॉपिक हमारे गवर्नेंस का ही है। हमारी थीम है गवर्नेंस। इसमें लिखने के लिए आगे आएगी एक दो चीजें, पर अभी के लिए बस इतना देखिएगा। India needs a uniform civil code, affirms honourable prime minister Modi.
अब बात यह है कि हम लोग शायद बहुत दिन से इसकी चर्चा भी कर रहे थे, आज हम एक नया इसका पहलू भी दिखाएंगे आपको कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के डीपीएसपी में मेंशन्ड है कि state should endeavour, shall endeavour so that और maybe to allow the UCC to come into place, that is uniform civil code. Civil code का मतलब है, क्रिमिनल कोड तो सबके लिए बराबर है, सिविल कोड का मतलब है कि मान लीजिए आपको अपने प्रॉपर्टी राइट्स की बात कर लें, मैरिज है, डिवोर्स है, सक्सेशन है, और मे बी और अडॉप्शन ऑफ द चाइल्ड है। अब इन सबका अलग-अलग धर्मों का, अलग-अलग कम्युनिटी का अलग-अलग लॉ बना हुआ है। हम लोग उसी को यूनिफॉर्म करने की बात कर रहे हैं। क्यों बात कर रहे हैं, इसके पीछे भी बहुत सारे मकसद है, पर यहाँ पे अब इस चीज को बहुत तेजी से उठाया जा रहा है और maybe in another few years you can see something coming by uniform civil code को कुछ ना कुछ तरीके से लाया जाएगा। अभी इसमें परेशान नहीं होना क्योंकि अभी ये टॉपिक फिर से आएगा, तब हम आपको फिर से बताएंगे। अभी के लिए बस हम आपको ये इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि अब इसकी बातें काफी चल रही हैं यूसीसी की, और आगे चल के अभी इसी में एक आपको हम एक पूरा अलग सा चीज लिखाएंगे जो आप अभी आप लिखिएगा इसी गवर्नेंस के तहत। आइए आगे चलते हुए दूसरा न्यूज आइटम देखते हैं। Last Chinese reporter leaves India after visa extension denied. आपके पास इंडिया चाइना का थीम लिखा होगा, इंडिया चाइना थीम, बहुत बड़ा न्यूज नहीं है ये, बहुत बड़ा एनालिसिस नहीं है हमारे लिए, पर इंडिया चाइना के रिश्तों में डेंट पड़ते रहता है। और इंडिया चाइना का जो ग्राफ भी चलता है आपका, अगर हम बैलेंस इसको मान लें कि यहां मेरा बैलेंस है, तो लगभग निगेटिव ही की तरफ ज्यादा रहता है, पॉजिटिव थोड़ी देर के लिए आता है पर फिर से निगेटिव घुस जाता है। ये थोड़ी देर के लिए पॉजिटिव तो आता है पर फिर से निगेटिव घुस जाता है। अब आपको थोड़ा सा नया इस पे बना के दिखा देते हैं। मान लीजिए मेरा ग्राफ है और ये निगेटिव लाइन दिखा रहा है, थोड़ी देर के लिए पॉजिटिव हुआ, फिर निगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर निगेटिव। अब प्रॉब्लम ये है, ये जितना पॉजिटिव होता है ये तब होता है जब हमारे जो कॉन्फिडेंट बिल्डिंग मेजर्स हैं, जो कॉन्फिडेंट बिल्डिंग मेजर्स हैं वो थोड़े बहुत काम करते हैं। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, जैसे कि हो सकता है कोई मीटिंग हो रही हो, हो सकता है कोई मीटिंग हो रही हो, स्टेट विजिट्स हो रहा हो, तो ये सब चीजें पॉजिटिव की तरफ थोड़ा दिखनी है। जैसे मान लीजिए शी जिनपिंग ही आए, ममल्लापुरम में मोदी जी उनको घुमा रहे हैं, तो ये मीटिंग जब होती है, स्टेट विजिट जब होता है तो थोड़ा पॉजिटिव दिखता है। पर अदरवाइज अगर आप देखें तो चाइना का रिलेशन, ये पूरा ट्रेस कर रहे हैं हम लोग कि कैसे हमारे भारत और इंडिया और चाइना का रिलेशन बना हुआ है, उसको हम लोग दर्शाने की कोशिश कर रहे हैं। अब ज्यादातर अगर आप देखेंगे तो यहां पे आपको दिखेगा कंसर्न की निगेटिव ही है। अब यहां पे सारे पॉइंट हैं, बॉर्डर इश्यूज चलता ही रहता है, the border issues keep on happening, तो जब तक बॉर्डर इशू नहीं मानेगा तब तक चीजें बेकार ही रहेंगी। The border issues, the trade issues, trade issues मतलब China dumping of the products. अब एक नया इसमें आयाम जुड़ रहा है और वो जुड़ रहा है कि पहले क्या होता था।
आर्मी पर्सोनल्स को वीजा नहीं दिया जाता था। कहानी है कुछ आर्मी जनरल्स की जिनको वहां पे वीजा नहीं दिया जाता था जब वो विजिट करते थे। दूसरा, वहां स्टेपल्ड वीजा का भी केस रहा है। स्टेपल्ड वीजा, स्टेपल्ड वीजा मतलब वो वीजा देंगे और अपना मैप स्टेपल कर देंगे साथ में कि देखो ये मेरा है, ये अरुणाचल प्रदेश अपने में दिखाने लगते हैं और स्टेपल्ड वीजा करके देते हैं वो लोग। अब एक नया चीज भी जुड़ रहा है कि कहीं ना कहीं जर्नलिस्ट जो हैं, जर्नलिस्ट को भी वीजा नहीं मिल रहा है और उनका वीजा जिन लोगों का ऑलरेडी है उनका एक्सटेंड नहीं कर रहे हैं। तो ये सब एक नया डेंट दिखा रहा है in the India China policy कि कहीं ना कहीं जो पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी या इंफॉर्मेशन की बात की जाती है वो भी शायद कम होती दिख रही है। And the journalist are being denied the visas. कुछ पहले के किस्से जहां स्टेपल्ड वीजा दिया जाता था, कुछ जैसे आर्मी के पर्सोनल है या कुछ है वहां पे जो जाना चाहते हैं उनको डिनाई कर दिया जाता था वीजा। तो ये सब कहानी चल रही है और ये डेंट ही दिखा रही है। तो हम लोग बहुत कम समय के लिए पॉजिटिव रहते हैं, ज्यादातर हम लोग का निगेटिव ही रिश्ता उनसे फिलहाल चल रहा है। तो इसको भी आप बना के दिखा सकते हैं in your copies, no it is an analysis कि ये आप कम पॉजिटिव है, बहुत निगेटिव है। पॉजिटिव बहुत कम देर के लिए आता है, पर निगेटिव यहां सबसे ज्यादा देर के लिए हमें दिखता है। क्लियर है? तो उस पूरे आर्टिकल में जो लिखा था वो यही लिखा है कि आप पॉजिटिव तो कर सकते हैं थोड़ा बहुत, पर निगेटिव आपके पास ज्यादा चीजें हैं जो निगेटिव कर रही हैं। समझ गए? Is it done with everyone? Clear है? चलें आगे। तो यही यहां पे लिखा था कि this last Chinese reporter leaves India after visa extension denied. तो कभी भारत तो कभी वो एक दूसरे को डिनाई करते रहते हैं वीजा। तो अभी जो चाइना का जो रिपोर्टर था उसको हमने डिनाई कर दिया कि आपको हम नहीं देने वाले वीजा, आप चले जाओ यहां से। तो वो चला गया, यहां से चला गया। अच्छा, अब देखिए, हम तो जानबूझ के हमको ये सब टॉपिक अब लेना पड़ेगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी। अच्छा, can you have your samosas being fried in water? क्या समोसा को वाटर में फ्राई किया जा सकता है? क्या समोसा को वाटर में फ्राई किया जा सकता है? देखिए, हम जानबूझ के ले रहे हैं, वैसे आप साइंस में तो <clears throat> बेहतर ही हैं, पर आपको बता दें we can not fry food with water. पानी में आप उसको फ्राई नहीं कर सकते। रीजन बीइंग कि उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो कम है और वो सीधे इवेपोरेट होने लगता है, और जितने फूड आइटम है सबके पास पानी है, तो उसका पानी भी इवेपोरेट हो रहा है और आपका पानी भी इवेपोरेट हो रहा है, तो आप फ्राई तो नहीं कर रहे हो। फ्राई का मतलब ये होता है कि आपको you are trying to remove the water whatever is there inside. अब जैसे आप भिंडी छोंकते हैं तो भिंडी छोंकते हैं तो आवाज होती है क्योंकि भिंडी के अंदर भी पानी है, तो उसको आप पानी को इवेपोरेट करना चाह रहे हो। अब आप पानी डाल के पानी इवेपोरेट तो नहीं कर पाओगे, you need something that has a great boiling point. इसीलिए ऑयल का यूज किया जाता है जिसका बॉइलिंग पॉइंट अच्छा होता है।
तो यही बस एक छोटी सी कहानी थी जो हम आपके सामने पेश करना चाहते थे। मे बी हमें नहीं पता कि वो prelims में अब क्या-क्या पूछ सकते हैं, इसीलिए जहां हमें ये सब दिखता है हम तुरंत ले लेते हैं आजकल कि क्या you can use water for frying the food. अगर ऐसा भी सिंपल आ गया तो कंफ्यूज हम लोग को नहीं होना है। We can not do this because water has a lower boiling point, और वो चूंकि साथ ही साथ हर टेम्परेचर पे पानी इवेपोरेट होता रहता है, इसीलिए सबसे बड़ी दिक्कत है कि आप वाटर जो फूड में है उसको इवेपोरेट तो कर रहे हैं पर और पानी उसी में चला जाएगा। We cannot fry food with water because its boiling point is lower than that of oil. Generally, all food materials contain water in an occluded form or as a water of hydration. We fry food essentially to remove this water and hence we use oil for it. इसीलिए हम ऑयल का यूज करते हैं। डन। सर आज ऑफलाइन क्लास लीजिएगा। हाँ क्यों नहीं लेंगे, अब पर आज तो आपका geography है। Netanyahu security risks mount as violence spirals, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। आपके पास थीम लिखी है एक मिसलेनियस, प्लीज इस थीम को निकालिएगा, मिसलेनियस। आपके पास एक मिसलेनियस थीम है, प्लीज निकालिएगा। एक छोटा सा वर्ड है जो हम आपको देना चाह रहे हैं, प्लीज उसको लिखिएगा। हमें इनसे कोई लेना देना नहीं कि वहां पे क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। आपको ऐसे बता दें, बेंजामिन, अ, नेतन्याहू ये वहां पे जुडिशियल ओवरहाउल करने की कोशिश में है क्योंकि इनके ऊपर चार्जेस लगे हुए हैं और ये चार्जेस शायद इनके ऊपर साबित भी हो जाएंगे कि ये बहुत करप्शन किए और रखे हैं, परंतु ये जुडिशियल ओवरहाउल करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये बच सकें चीजों के साथ। तो जो आपका मिसलेनियस टॉपिक है उसमें एक वर्ड लिखिएगा, the word is case 4000। Simple आएगा पीटी में, case 4000 was in news, या ये simple which of the pairs are correctly matched. Case 4000 क्या है? It involves the communication conglomerate Bezeq. तो आपको याद रखना है कि इजराइल का एक कोई ये केस है, ये इजराइल का एक केस है जो कि बेंजामिन नेतन्याहू के ऊपर चल रहा है। The investigation focused on allegations that Netanyahu had promised regulatory changes that would be favorable to the business's interest of Shaul Elovitch, the owner of Bezeq, in exchange for positive coverage of Netanyahu and his family by Elovich's news website Walla. तो बोला कि ठीक है आप एक काम करो, आप मुझे खूब पॉजिटिव दिखाओ और मैं आपके ये सब चीजें चेंज कर दूंगा। तो ये है केस 4000। हालांकि बता दें उनके ऊपर केस 1000 भी चल रहा है, केस 2000 भी चल रहा है उन्हीं के ऊपर, ये सब उन्हीं के ऊपर है। 1000, 2000, 3000 हमें मिला नहीं। I could not find 3000, but yes, I have case 1000, 2000 and 4000 that is against Benjamin Netanyahu के खिलाफ ये चल रहा है। कहाँ है ये? इजराइल में है, इजराइल में उनके खिलाफ ये चल रहा है। तो अगर ये वर्ड बेस्ड क्वेश्चन आता है तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, बाकी वो लोग नहीं पूछेंगे, बस वो केस के बारे में आपसे पूछ सकते हैं। तो आपको याद रखना है case, case is your 4000, that is जिसके खिलाफ ये इनके खिलाफ चल रहा है केस, केस 4000, ठीक है।
Case 4000। Is it fine? तो बस ये आपको एक वर्ड देना चाहते थे हम, जो कि अगर पेपर में आएगा तो आपको कर लेना है। आइए आगे बढ़ते हैं। सो नाउ समथिंग अबाउट यूसीसी। तो गवर्नेंस का पेज निकाल लीजिएगा, फिर से कुछ चीजें लिखते हैं यहाँ पे, एक आपको नया एंगल देते हैं गवर्नेंस के लिए, यूसीसी के लिए। प्लीज वो पेज निकालिएगा जो अभी आपने लिखा है। तो हम लोग क्लियर थे कि the honourable prime minister is pitching for UCC, the whole ministry lineup is pitching for UCC and the whole media is now talking about UCC. तो एक नैरेटिव बन गया यूसीसी का, और यही सेंटर ने एफिडेविट भी दिया था सुप्रीम कोर्ट में। तो दो तीन चीजें हैं यहाँ पे कि आखिर यूसीसी क्यों, आखिर यूसीसी क्यों, what are those points that allow me to think for UCC, that is Uniform Civil Code. भाई राष्ट्र एक है मेरा, और इस राष्ट्र में अगर आप क्रिमिनल कोड की बात करते हैं तो वो सबके लिए बराबर है, आप किसी भी धर्म से आते हो, किसी भी कम्युनिटी से आते हो। पर जहाँ सिविल की बात की जाती है वहाँ पे सबके अपने अपने लॉज हैं, कोई यूनिफॉर्मिटी नहीं है। मुद्दा ये नहीं कि यूनिफॉर्मिटी नहीं है, मुद्दा ये है कि कई बार ये laws they are antithetical to humanity, they are against the tenets of humanity और maybe our fundamental rights और मे बी द डिग्निटी। तो मुद्दा सिर्फ यूनिफॉर्मिटी का नहीं है, मुद्दा ये है कि हो सकता है in the pretext of your right to freedom of religion you are putting up your customs which are antithetical to the other fundamental rights और मे बी डिग्निटी और मे बी ह्यूमैनिटी और मे बी लिवेबिलिटी। तो मुद्दा इस बात का है, जब हम यूनिफॉर्म सिविल कोड का बात करेंगे तो हमारा जो सामने सामने जो टसल होना है वो होना है कि हम लोग देखेंगे फंडामेंटल राइट्स और संविधान के प्रिंसिपल्स, उसके हिसाब से मेरे अब सिविल कोड बनेगा। अभी तक क्या पर्सनल लॉ ने तो संविधान को देखा नहीं, पर्सनल लॉ तो पहले से है, संविधान बाद में आया, पर्सनल लॉ तो पहले से है, तो वो कॉन्सोनेंस में हो ही नहीं सकते। अब इनको अगर कॉन्सोनेंस में लाना है तो आप संविधान को सामने रखेंगे और उसके साथ साथ फिर आप बैठ के सिविल कोड बनाते चलेंगे। तो अभी तक मेरा बराबर नहीं है। कहा जाता है कि अगर यूसीसी आ जाएगा तो कहीं ना कहीं सिंप्लिसिटी दिखेगी और क्लैरिटी हो जाएगी लॉज में कि कैसे चीजों पे काम करना है। अभी इनहेरिटेंस के लिए हर एक कम्युनिटी का अलग लॉ है, उसके हिसाब से चीजें हो रही हैं। अपील करने जाते हैं तो कॉम्प्लेक्स सिचुएशन बनी रहती है, बार-बार मुझे फंडामेंटल राइट्स को दिखाते हुए जजमेंट देना पड़ता है, तो क्लैरिटी ऑफ लॉ नहीं है। अगर मेरे पास एक ही कोड है तो फिर क्लैरिटी है, यूनिफॉर्मिटी आ जाएगी और उसी के हिसाब से कंसिस्टेंसी है, whatever community you belong to. अगर एक जगह एक जजमेंट आ गया तो वही जजमेंट अब बाकी जगह भी देखा जाएगा। मान लीजिए प्रॉपर्टी के ऊपर, मान लीजिए अडॉप्शन के ऊपर, डिवोर्स के ऊपर, तो अब सब जगह एक ही चीज देखी जाएगी।
Modernization and reform. Now, with the changing times, you require to respect the dignity, the rights of the people, and they are ever changing, they are ever demanding. अब आप अगर उसी पर्सनल लॉ को लेके बैठे रहोगे तो आप तो खुद ही बैकवर्ड हो रहे हो। You will have to come up with some dynamism, और वो डायनामिज्म आज का सिविल कोड ला सकता है। Meeting the aspirations of the youth, of course. अब यूथ के एस्पिरेशंस की बात करेंगे तो आप शादी विवाह देख लीजिए, ये एस्पिरेशन ही था ना कि स्पेशल मैरिज एक्ट लाया गया, ये तो एस्पिरेशन ही था। So you can try to fit in various demands, but हमें बस एक चीज देखनी है कि कहीं पर्सनल लॉ के तहत कुछ गलत ना हो रहा हो, इसीलिए मैं एक सिविल कोड बनाने की कोशिश करना चाहता हूं। और उसमें यूथ जो आज का निकल के आ रहा है वो बहुत अलग चीजें देख रहा है। अब आप एलजीबीटीक्यू का ही बात करेंगे तो वो बहुत अलग तरीके से चल रहा है मूवमेंट, उसको भी कहीं ना कहीं इन चीजों का आगे चल के जरूरत पड़ेगा ही पड़ेगा। Social harmony, in order to have a common tendency in that society, a commonality in the society, तो सोशल हार्मनी के लिए जरूरत है। एक ही जगह रह के एक जना ये लॉ फॉलो कर रहा है, एक जना ये लॉ फॉलो कर रहा है, personal law may be about divorce, may be about marriage, तो सब वहीं पे खुद ही आपका हार्मनी नहीं बनेगा। एक ही समाज में रह के, एक ही जगह में रह के आप दस अपने ऊपर कमेंट कर सकते हैं, तो सोशल हार्मनी बनेगा। और सबसे बड़ी बात है जेंडर इक्वालिटी चाहिए। कई बार देखा जाता है कि ऐसे पर्सनल लॉज जो कि बहुत पहले बने हुए थे वो जेंडर इक्वालिटी को फॉलो नहीं कर पाते हैं। We should have gender equality in the laws, it should be made gender neutral per se, पर पहले इक्वालिटी आ जाए, देन सिंप्लिसिटी होगा, सॉल्व करने में चीजें आसान हो सकती है, मॉडर्नाइज्ड हो सकता है, तो मदद मिलेगा सामने वाले को ही। तो ये कुछ मुद्दे बार-बार बोले जाते हैं। अब लोग समझ इसलिए नहीं पाते हैं क्योंकि लोगों को सीधे लगता है कि रिश्ता मेरे धर्म से है। यूसीसी का रिश्ता धर्म से है ही नहीं। यूसीसी का रिश्ता सिर्फ डायनामिज्म और ह्यूमैनिटी से है। That how do you stand today. आपको लगता है कि you are having a dignity with whatever laws you have, go ahead with it, not a problem. But अगर हमें लगता है कि मेरे संविधान के उसूलों के खिलाफ अगर आपके कस्टम्स हैं, अगर आपके लॉज हैं, तो हमें उसके खिलाफ बोलना ही पड़ेगा। So this is what is being done under UCC. तो we should not take this कि किसी रिलीजन के लिए है, ये लगभग एक कॉमन कोड है जो सबके लिए आ सकता है। हाँ, इश्यूज हैं, इश्यूज हैं कि अवेयरनेस, लिटरेसी सब हमें चाहिए इसके बारे में और कंसेंसस बनना चाहिए। ये इश्यूज बिल्कुल दिखते हैं। मेरा डाइवर्सिटी बरकरार रहेगा, I can even have a good diversity, क्योंकि हमने आपको बताया था UCC can be a unified also. If I do not go for uniform, I can have a unified. Unity is more important than uniformity. तो अगर मेरे पास यूनिटी भी है तो चल सकता है। साउंड लो है, hello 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 hello, अभी आ रहा है ठीक से? अभी साउंड ठीक से आ रहा है? अभी ठीक आ रहा है साउंड?
चलेगा। अच्छा, कुछ चीजें हम आपको यहाँ पे दिखाना चाहेंगे जो आपको नोट करनी है। What are the judgments and what do they say about UCC? बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जजमेंट्स क्या है ये आपको देखना होगा। आइए समझने की कोशिश करते हैं कि जजमेंट्स क्या है। एक केस है during the Mohammad Ahmad Khan versus Shah Bano Begum case है, जो आप सबको पता है, Shah Bano case of 1985। The top court exhorted the central government to enact a common civil code in the interest of the national integration. साफ बोला था शाह बानो केस में 1985 कि अब समय आ चुका है कि आप कॉमन सिविल कोड लेकर आ जाओ। तो साफ सी बात है कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से ऑनरेबल कोर्ट के जजमेंट्स भी यूसीसी की तरफ ही जा रहे हैं। The court reiterated the same in the context of a marriage between a Christian woman and a Sikh man under the Indian Christian Marriage Act of 1872 in Jordan Dingde as S S Chopra case of 1985. तो Jordan Dingde versus S S Chopra case है 1985 का, जिसमें वापस से इसी लॉ के ऊपर बात करने की बात की गई। Court observed that the time has now come for the intervention of the legislature to provide for a uniform civil code for marriage and divorce as envisaged by Article 44. In John Vallamattom and another versus Union of India 2003 का केस है, it was reiterated again, but this time in the context of succession. Point ये है कि सिर्फ मैरिज डिवोर्स नहीं है, बहुत सारे केसेस है सिविल के, अडॉप्शन है, सक्सेशन है, प्रॉपर्टी राइट्स है, सब देखे जा रहे हैं। In the ABC versus the state and city of Delhi 2015, the Supreme Court once again lamented the absence of a UCC in the context of the guardianship of a Christian child. See, the guardianship of the Christian child, किसके पास जाएगा गार्जियनशिप? क्यों हमारे पास ऐसा लॉ ही नहीं है। Recently, Apex Court in Jose Paul Coutinho, ये अभी नया एकदम 2019 का है, versus Maria Luisa Valentina Pereira 2019 again expressed the disappointment over lack of UCC, saying, whereas the founders of the Constitution in Article 44 in Part 4 dealing with the DPSP had hoped and expected that the state shall endeavor to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territories of India, till date no action has been taken in this regard. Which case? 2019 case, Jose Paulo versus Maria Luisa case of 2019. साफ बोला कि मैं बहुत परेशान हूं, अभी तक आप लोगों ने नहीं किया है। और इसी जजमेंट में Goa is a shining example with a UCC applicable to all regardless of religion except while protecting certain limited rights.
चलेगा। तो आप खुद समझिएगा कि अगर कभी क्वेश्चन मेंस में आए कि what has been the take of judiciary, executive and legislature on UCC, जैसे आपको याद है एक बार खाप पंचायत पे आया था, वैसे ही अगर यूसीसी पे आया तो मेरे पास कुछ फैक्ट्स हैं जिसको हमें देना जरूरी था। ये आपको न्यूज में नहीं मिलेगा, ये आपके पास कंटेंट में होना चाहिए। इस कंटेंट को जरूर लिखिएगा जो आपके पास, जो आपके पास नाम है, शाह बानो केस है, you have your Christian marriage act के Jordan Dengde versus S S Chopra case है, you have your ABC versus state of NCT या एनसीटी ऑफ दिल्ली 2015 है, अभी recently Jose Paulo, Paulo and Maria Luisa case है 2019, ये सब यूसीसी के लिए बोल रहा है। ठीक है, डन है। हाँ, अब हम लोग को बस इतना देखना है कि हमारा जो यूसीसी का लॉ बने वो कंसेंसस से बने, और दूसरी चीज है उसमें लगभग हम लोग जिस चीज के लिए अभी लड़ रहे हैं वो प्रिंसिपल्स उसमें होने चाहिए। जेंडर इक्वालिटी होना चाहिए। हम लोग को लगभग ये दिखाना चाहिए कि ये कोई भी ऐसा प्रैक्टिस नहीं है इसमें जो कि ह्यूमन को कहीं से भी उसके स्टेटस को डेरोगेट कर रहा है। It should be always keeping it in a highly dignified form, तो ही वो यूसीसी मान्य होना भी चाहिए। कोई भी यूसीसी मान्य नहीं होगा। यूसीसी सेंटर के अंदर आता है, स्टेट के अंदर आता है। अच्छा, आप ही सोचिए, आप ही सोचिए किसके अंदर आना चाहिए, आप ही सोचिए। अगर, अगर मेरे पास यूनिफॉर्म सिविल कोड का, या चलिए मान लीजिए अभी आईपीसी का ही बात करते हैं, तो आपको क्या लगता है आईपीसी कैसा चलता है? स्टेट के पास जो अपनी चीजें हैं उसके ऊपर तो वो लॉ बनाएगा ही बनाएगा, उसके ऊपर वो क्राइम एक्टिविटी दिखाएगा ही दिखाएगा। पर मेरे पास आईपीसी है, मेरे पास आईपीसी है ये दिखाने के लिए कि we have got the same process throughout. मेरे पास सेम प्रोसेस दिखाने के लिए आईपीसी है। वैसे ही मेरे पास सेम होगा, स्टेट अपने हिसाब से उसमें चीजें करेगा ही, बदलेगा ही बदलेगा, मॉडिफाई करेगा ही करेगा, वो कर सकता है। पर दिखाने के लिए आई हैव माई आईपीसी और सीआरपीसी जो कि एक तरीके से चलता है। अब आप जिस भी स्टेट में जाएँगे उसके हिसाब से थोड़ा-थोड़ा वहाँ चेंजेस हो जाता है, सब मॉडिफिकेशंस, क्योंकि आप पुलिस की बात करेंगे, लैंड की बात करेंगे, किसी भी चीज की बात करेंगे वो स्टेट के अंतर्गत में आएगी, तो वो अपना थोड़ा-थोड़ा चेंज करेंगे ही करेंगे, चलेगा। तो हम लोग एक पहले यूनिफॉर्म एक कोड तो बना दें, अब उस कोड को कैसे लागू करना है वो स्टेट डिसाइड करने दीजिए, स्टेट उसमें फिर काम करेगा कि how do we go ahead with this now, चलेगा। चलिए।
आगे बढ़ते हैं। Sedition law must to retain India's integrity. Sedition law चाहिए हमें, ये कहना है हमारा नहीं, ये कहना है ऋतुराज अवस्थी जी का। जस्टिस ऋतुराज अवस्थी जी जो कि लॉ कमीशन के चेयरमैन हैं, इन्होंने अपनी एक रिपोर्ट सबमिट की है, जो लॉ कमीशन की रिपोर्ट जानी थी उसको सबमिट की है, और इनका कहना है कि सेडिशन लॉ होना चाहिए। अगर स्टेट यूसीसी बनाता है तो हाँ तो चलेगा भाई, गोवा में कैसे बना होगा? गोवा में स्टेट ही बनाया होगा ना, गोवा में स्टेट ही बनाया होगा, सेंटर जाके तो गोवा में बनाएगा नहीं। गोवा में स्टेट ही बनाया क्योंकि प्रॉपर्टी से लेके बाकी चीजों के लेके सब उसका कंट्रोल है। तो गोवा में लगभग जब आपका बना तो वो गोवा ही बनाया होगा। अब मेरे पास अगर एक यूनिफॉर्म सिविल कोड है जो कि मॉडल लॉ है, अब उसके हिसाब से लोग अपना अपना बनाएंगे। सम डेरिवेशन सम डिविएशन हो सकते हैं, बहुत ज्यादा तो नहीं होंगे, कुछ डिविएशन हो सकते हैं, पर बाकी चीजें तो बराबर की रहेंगी, बाकी चीजें बराबर की रहेंगी, थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन चलेगा। जैसे सिंपल सी बात है, आप अगर मैरिज का भी देखोगे तो मैरिज का लॉ जो भी है, आप एक स्टेट में देखोगे यूपी में थोड़ा अलग दिखेगा आपको, राजस्थान में जाओगे थोड़ा अलग दिखेगा, तो सबका स्टेट स्पेसिफिक भी है, पर लगभग कॉमनैलिटी है, उसमें कॉमनैलिटी एक बनी हुई है कि ये तो बेसिक टीनेट्स है जो उसमें होने ही चाहिए। आइए, sedition law must to retain India's integrity. तो अब इनका कहना है कि देखिए ऐसा है, सेक्शन 124 ए, इनका कहना है कि 124 ए जो कि सेडिशन की बात करता है, सेडिशन का मतलब है कि सरकार को अगर ऐसा लगता है कि कोई उसके खिलाफ कमेंट कर रहा है तो वो सेडिशन के दायरे में डाल सकती है। सेडिशन मतलब कि आप मेरे खिलाफ बात कर रहे हो। तो कई बार क्या होता है, पॉलिसी के लिए बोलते हो, कभी किसी लीडर के लिए बोलते हो, तो दिखा दिया जाता है कि आप भारत के खिलाफ बोल रहे हो, आप भारत के खिलाफ सेडिशन कर रहे हो, you are going against us. तो सेडिशन लॉ के तहत फिर किसी के ऊपर कार्रवाई की जाती थी, सेक्शन 124 ए। अब honourable Supreme Court has already halted कि आप अभी 124 ए मत लगाओ, इस पे अभी रोक रखा है कार्रवाई, क्योंकि बहुत ही अलग तरीके से यूज हो रहा था। लॉ कमीशन की अभी तक की रिपोर्ट्स में थोड़ा बहुत लोग अभी टोन डाउन किए थे कि हाँ 124 ए को नहीं होना चाहिए। हाँ, ये this is again your governance only, ये गवर्नेंस ही है आपका, यस गवर्नेंस। तो अभी तक जो लॉ कमीशन के रिपोर्ट्स आते थे वो देखते थे कि ठीक है अभी थोड़ा टोन डाउन करते हैं, सेडिशन के इस प्रिंसिपल को जो कि एक बहुत ही पुराना लेगेसी उसको हटा लेना चाहिए, पर फिर भी नहीं हटा रहे थे और कुछ चीजें अपना डिफेंड करने में लगे थे। अभी का जो लॉ कमीशन है उसने तो साफ बोला कि सेडिशन को रखो, और रखो इसलिए क्योंकि इसको लगता है कि इंडिया का इंटेग्रिटी को हमें बचाना है तो हमें रखना होगा।
मुद्दे क्या थे? बोला कि ठीक है, we are going to put in certain safeguard, क्योंकि सेडिशन का इन्वोक कर देते थे लोग पॉलिटिकल वेंडेटा में। ज्यादातर यही दिखता था कि अगर आप किसी के भी खिलाफ बोलो, जर्नलिस्ट के, जर्नलिस्ट अगर गवर्नमेंट के खिलाफ बोलो तो पहले सेडिशन लॉ लगा देते थे। तो right to speech, expression, democracy का जो एक बहुत बड़ा राइट है वो कर्व होता दिख रहा था, चिलिंग इफेक्ट था डेमोक्रेसी पे। वो इस कमीशन द्वारा ये बोला गया है कि नहीं, आप सेडिशन रहने दो, कुछ सेफगार्ड्स लगा दो। इनका कहना था कुछ सेफगार्ड्स लगा दो। क्या है वो सेफगार्ड्स, बताते हैं आपको। इनका ये कहना था कि जो कुछ लॉ है जैसे कि अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट है या एनएसए है, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट है, they operated in different fields and did not cover the offences of sedition and therefore the specific law on sedition needed to be there. वो इन्होंने साफ बोला, हम लोग ने इनको बोला कि सेडिशन हटा दो, बाकी के लॉज हैं जो उसको कवर कर रहे हैं। इन्होंने बोला नहीं, वो अलग फील्ड में वर्क करते हैं, मुझे स्पेसिफिक लॉ चाहिए सेडिशन के लिए। Referring to the procedural safeguards recommended by the commission, Justice Awasthi said that preliminary inquiry would be held by a police officer of the rank of inspector or above. बोला अगर किसी पे अगर 124 ए लग रहा है तो उसका जो अब सेफगार्ड मैं देना चाहता हूं वो ये है कि आप जो इंक्वायरी करवाओ वो इंस्पेक्टर रैंक या उसके ऊपर का ही आदमी करे, उसके नीचे का ना करे, जो कि माना जाता है इनके हिसाब से दैट इट और ही और she could be somewhat maybe not that much of influenced by others, माना जाता है। अब इन्फ्लुएंस कौन होगा कौन नहीं होगा बहुत सब्जेक्टिव है, पर इनका माना जाता है कि रैंक ऑफ इंस्पेक्टर ही इसका इंक्वायरी करे। Inquiry would be done without within 7 days from the occurrence of the incident and the preliminary inquiry report would be submitted to the competent government authority for permission for lodging of FIR in this regard. फिर वो एफआईआर के लिए बोलेगा, फिर वो एफआईआर के लिए बोलेगा, रिकमेंड करेगा अपने हायर अथॉरिटी को। अभी तक क्या था, अभी तक अगर सेडिशन केस हुआ तो आईओ आएंगे, आईओ कौन होंगे, 2 स्टार ऑफिसर होंगे। डेफिनेशन या समझ सेडिशन की सबकी अलग-अलग है। हमने कार्टून बना दिया, उस कार्टून में मान लीजिए हमने कुछ पॉलिसी के खिलाफ बना दिया, अब हो सकता है मेरे ऊपर सेडिशन का चार्ज लगा दो। अब उस सेडिशन चार्ज में हम अपना लगे हुए हैं, हमारे खिलाफ चला, और ओनस मेरे ऊपर ये प्रूव करने का कि नहीं नहीं मैंने सर कुछ गलत नहीं किया है, तो मेरा बस ऐसे ही इंटेंशन था, मैं तो क्रिएटिव इंसान हूं, मैं इसे बनाना चाहता था, तो ओनस मेरे ऊपर है प्रूव करने का, but I can not do anything. तो इन्होंने बोला सेफगार्ड मैं कुछ बना देता हूं, जैसे कि इसको जो इन्वेस्टिगेट करेगा वो इंस्पेक्टर और उसके ऊपर का रैंक का अधिकारी करेगा। और बता दें, इन्होंने ये भी बोला कि और safeguards in the form of not only this but हम कुछ डिफाइन कर देंगे चीजों को कि इन चीजों में ही बस सेडिशन का होना चाहिए, बाकी की चीजों में नहीं होना चाहिए, ये भी हम डिफाइन कर देंगे।
तो मेन मुद्दा जो इनका आ रहा था वो ये था कि he wants to have the section 124A to be staying into the books of IPC, और बोला कि जो प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए मैं सेफगार्ड्स लगा देता हूँ, कुछ सेफगार्ड हम लोग बना लेते हैं ताकि शायद चीजें फिर नॉर्मल हो जाए, पर मुझे सेक्शन 124 ए चाहिए ही चाहिए। इनका ये मानना था कि मुझे ये चाहिए ही चाहिए, अगर ये नहीं होगा तो भारत की जो अखंडता है उसके ऊपर एक परेशानी आ सकती है, उसके ऊपर कुछ लोग अपनी नजर लगा सकते हैं, तो मुझे इसलिए चाहिए। और मैं आपको जो दर्द है 124 ए का सबसे बड़ा दर्द क्या है कि सीधे आपका चार्ज लगता है, सीधे आप पहले जेल पहुंचो, ओनस आपके ऊपर अप्रूव करने का किसी भी मुद्दे में लगा सकते हैं सेडिशन, उसको रोकने के लिए मैं कुछ प्रोसीजर सेफगार्ड की बात कर सकता हूँ। तो हमने शायद आपको पहले भी एक दो बार ये बता चुका है कि this is what is 124 A, जिसको कहा जा रहा है कि ये बड़ा चिलिंग इफेक्ट रखता है, पर फिर भी इसको रखा जा रहा है, अभी भी रखने की बात कर रहे हैं लोग। तो ठीक है, अभी देखते हैं और अभी चीजें आएँगी कि लॉ कमीशन ने इस बार क्या और रिकमेंड किया, तो हम और इसकी चीजें डिस्कस करेंगे। अभी तक के हिसाब से हमारे पास इतनी चीजें आई हैं। आइए, तो concerns about India US digital trade, ठीक है, इंडिया यूएस का थीम है हमारे पास, निकाल लीजिए इंडिया यूएस का थीम निकाल लीजिए भाई सब लोग, इंडिया यूएस का थीम निकालिए, निकाल लिए, निकाल लिए, चले आगे। अच्छा देखिएगा, भारत और यूएस का ट्रेड आपको पता ही है, अराउंड 128 से 130 billion dollar favourable towards India. अब इस ट्रेड में डिजिटल ट्रेड का भी ठीक-ठाक नंबर होना चाहिए था, पर हो नहीं पाता, क्योंकि यूएस की कंपनीज डिजिटल अगर की बात करें तो भारत के लिए थोड़ा सा वो परेशान रहती हैं। रीजंस क्या है जिस वजह से हमारा ट्रेड जो सर्विसेज में IT sector में और हो सकता था वो थोड़ा कम है, उसका हम आपको बता दें। देखिए, आपको वो चीज अब कंठस्थ हो जाएगी, आपको वो चीज अब कंठस्थ हो जाएगी कुछ दिनों में, क्योंकि हम, हमारा विश्वास है कि आप एक ही चीज को 50 बार दिमाग में रखेंगे वो अपने आप दिमाग में बैठ जाएगी। हमें अब इसके लिए जरूरत नहीं पेपरों को पढ़ने की। Indian government has deployed tools to champion their protectionist industrial policy, tilting the playing field away from the US digital service providers in favor of domestic players.
इनका कहना है कि भारत की पॉलिसीज भारत के, शायद भारत के लोगों के लिए, इंडस्ट्रीज के लिए इतना टिल्टेड है कि वो प्रोटेक्ट करके रखनी चाहती है अपनी इंडस्ट्री को, और उस वजह से वो ओपन अप नहीं होने दे रही। जैसे कि sharing of geospatial data, geospatial data imagery से दिखाना कि कहां पे क्या चीजें हैं। शेयरिंग ऑफ जियोस्पेशियल डेटा की अगर बात की जाए तो भारत की कंपनीज को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिलता है as compare to other countries, as compare to the companies from other countries. तो यही इन्होंने कहा कि सर अगर आप ऐसा रखोगे कि मैं आपके यहां आ रहा हूं, काम कर रहा हूं, पर आप मुझे डेटा शेयर नहीं कर सकते, अपना जियोस्पेशियल डेटा नहीं दिखा सकते, तो how would I work with you? स्वाभाविक सी बात है, आप उस कंपनी को ज्यादा जियोस्पेशियल डेटा प्रोवाइड करो, मुझे नहीं दे रहे हो, तो डिस्क्रिमिनेट आप कर रहे हो, तो मैं अच्छे से काम नहीं कर पाऊंगा। इतना ही नहीं, US tech firms have long taken exception to its expanded version of the equalization levy. Equalization levy क्या समझिएगा? जब आप डिजिटल ट्रांजैक्शन करते हैं, अब मान लीजिए आपने गूगल के लिए एड अपना किया, तो आपके ऊपर एक इक्वलाइजेशन लेवी लगता है। क्या है ये? India charges on the digital services 2016 में with the goal of equalizing the playing field between the resident service suppliers and non-resident suppliers of digital services imposed a unilateral measure to levy a 6% tax on specific services received or receivable by a non-resident not having a permanent establishment in India from a resident in India who carries out the business. तो अगर उनका बिजनेस यहां पे नहीं है, उनका बिजनेस तो यहां पे कोई उनका एस्टैब्लिशमेंट नहीं है, तो वो तो टैक्स से बच गए। हमने पैसा उनको दिया है। मान लीजिए आप एक्स हैं और यहां पे एक वाई है अमेरिका में, आपने एक सर्विस ली इनसे तो आपने इनको पैसा दिया होगा। तो चूंकि आपने इनको पैसा दिया है तो स्वाभाविक सी बात है कि ये तो आपका, आपका तो टैक्स लग गया, इसका यहां पे कोई बे-, बेस नहीं है, तो इस पे ऊपर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, अब एक इक्वलाइजेशन लेवी लगा रहे हैं। A unilateral measure to levy a 6% tax on specific services received or receivable by a non-resident, non-resident not having a permanent establishment. तो अगर आपका परमानेंट बेस नहीं तो मैं आपके ऊपर एक इक्वलाइजेशन लेवी लगा रहा हूं ताकि आपको भी उसी हिसाब से टैक्स किया जाए जैसे मैं दूसरे लोगों को कर रहा हूं। गूगल टैक्स या कोई भी ऐसा टैक्स, अमेजॉन का है या किसी के ऊपर भी जिसका यहां परमानेंट बेस नहीं होगा क्योंकि उसके ऊपर टैक्स नहीं लग रहा है, उसको इक्वलाइज करने के लिए मैं उनके ऊपर भी टैक्स लगाऊंगा, 6% का टैक्स लगाऊंगा। और ये इक्वलाइजेशन लेवी का काफी लोगों ने विरोध किया पर यह लगा हुआ है। This is your equalization levy that India is putting on certain companies providing certain specified services which do not have their permanent things here. तो टैक्स से बचने के लिए बाहर रहती हैं, वो हमको सर्विस भी दे रही होती, इसलिए उन पे टैक्स लगाने के लिए हम लोगों ने ये काम किया है।
इससे खेल, इसके बहुत ज्यादा लोग भड़के हुए हैं। The IT rules place compliance burden on social media intermediaries and platforms with 5 million registered users. अब आपको बता दें, अब हम इस चीज को थोड़ा सा आपको लेके चलते हैं, अपने, अपने किले में लेके चलते हैं आपको हम। भारत और यूएस के बीच में डिजिटल, आप कह सकते हैं डिजिटल वैक्यूम है जो कि भरा जा सकता है, या डिजिटल जो चीजें थोड़ी अभी और हो सकती थी, द डिजिटल, uh, मे बी हम लोग इसको कह सकते हैं द डिजिटल वॉर है या फिर ट्रेड वॉर आप कह सकते हैं इसको, ये चल रहा है। रीजन इसका ये है कि कुछ हमारी पॉलिसीज हैं, जैसे कि नंबर वन, हम लोग प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसी फॉलो करते हैं, करना भी चाहिए पर एक हद तक करना चाहिए, जिसके तहत कई बार मान लीजिए जियो स्पेशल डेटा को हम उनके साथ शेयर नहीं करते और हम लोग को बड़ा मुश्किल है कि हम उनके साथ शेयर करें। दूसरा पॉइंट है इक्वलाइजेशन लेवी, इक्वलाइजेशन लेवी। तीसरा पॉइंट है जो सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज हैं उनके ऊपर ओनस है कि अगर कोर्ट का जजमेंट आया या एडमिनिस्ट्रेशन ने मांगा तो आपको अपने ऊपर जो भी कमेंट पड़े हुए हैं वो हटाने होंगे, तो कमेंट्स टू बी रिमूव्ड। हाल ही में आप लोगों ने लिखा भी होगा कि हम लोगों ने एक एपलेट भी बना रखा है, ग्रीवेंस एपलेट भी बना रखा है, जहाँ लोग कंप्लेन कर सकते हैं अगर उनकी बात नहीं सुनी जाए कि फेसबुक पे देखिए सर मेरे खिलाफ कंप्लेन पड़ा हुआ है, मैं फेसबुक को बोल रहा हूँ हटाने के लिए, वो नहीं हटा रहा है, तो आप जो हमने ग्रीवांस एपलेट एक बना रखा है आप उसके पास जाइए और वो जब बोलेगा जाके वो कंप्लेन करेगा तो एसएमआई को ऑर्डर भेजेगा सोशल मीडिया इंटरमीडिएट को हटाइए वो कमेंट, मैं आपको चुनौती देता हूँ, बहत्तर घंटे के अंदर हटाना पड़ेगा। यही नहीं, हमारे पास डेटा लोकलाइजेशन के लिए हम बहुत ऑब्सेस्ड हैं। डेटा लोकलाइजेशन, हम अपने डेटा को बाहर नहीं भेज सकते। आपको आना है आप हमारे यहाँ जाओ, आप हमारे यहाँ डेटा रखो, अच्छी बात है, हम आपको डेटा बाहर नहीं देंगे, खत्म बात। अब ये सारे मुद्दे हैं जो मेरे डिजिटल के ग्रोथ को रोकते हैं, hampering the digital growth. These are the points that are hampering my digital growth of trade between India and US. जैसे ही इन मुद्दों पे आप थोड़ा बहुत भी काम कर लेंगे आपका डिजिटल ट्रेड और बढ़ जाएगा, अच्छा खासा बढ़ सकता है। So this is what this whole item is all about. इतना बड़ा आइटम था बस इतनी सी बात के लिए जिसको आप इस माध्यम से समझ सकते हैं। तो जो डिजिटल वैक्यूम है, डिजिटल ट्रेड का अभी एक बहुत डेफिसिट दिख रहा है, वो बढ़ सकता है अगर हम इन चीजों पे वर्क करने लगे तो।
साउंड लो कैसे है आज? हमारा स्पीड तो उतना ही है। हेलो हेलो, चलिए क्लास के बाद चेक करते हैं, ऐसा कुछ वायर में इशू होगा तो चेक करते हैं, है ना। अगर कुछ वायर में होगा तो हम चेक करते हैं, क्योंकि हमारी तरफ से तो hello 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 hello, अभी आवाज ठीक आ रही है क्या? अभी ठीक आ रही है? हेलो हेलो हेलो, अभी ठीक आ रही है? एसएमआई की प्रॉब्लम ये है कि मान लीजिए फेसबुक है, फेसबुक को लगता है कि मेरे पास इतने यूजर्स हैं, कोई भी किसी के ऊपर कमेंट करते फिर रहा है, आपने कमेंट हटाने की बात कर दी तो आप अकेले थोड़े ना, मिलियंस ऑफ लोग बोल रहे हैं कि मेरा ये कमेंट हटाओ, ये मेरे खिलाफ है, मेरे खिलाफ है, मेरे खिलाफ है, तो फेसबुक यही करता रह जाएगा, फिर कमेंट ही हटा, हटाते रह जाएगा, है ना। उतनी ही है। हाँ, पता नहीं ऐसा कैसे हो सकता है, हम लोग तो इसी, इसी एनर्जी और इसी में बात ही कर रहे हैं आज तक, ऐसा कैसे हो सकता है? अभी पकड़ते हैं, लगता है बीच में कुछ डिजिटल ट्रेड की बात कर रहे हो, हो सकता है इसलिए परेशान हो। खैर आइए आगे चलते हैं। ये पॉइंट समझ गए आप लोग? आइए, tracing the arc of American exceptionalism for India. देखिए अभी कुछ दिन तक तो इंडिया यूएस चलेगा ही चलेगा, फिर इंडिया रशिया चलेगा, फिर इंडिया चाइना चलेगा, फिर चलेगा क्या, इलेक्शन इलेक्शन इलेक्शन। हमारे लिए अभी न्यूज़पेपर बड़ा आसान होने वाला है। आपको दिसंबर के बाद से न्यूज मिलेंगी नहीं, दो दो तीन तीन बस न्यूज मिलेगी, क्योंकि पूरा पेपर इलेक्शन मय हो रखा होगा, बस इलेक्शंस की बातें होंगी जो हम लोग करेंगे नहीं, ठीक है। तो बड़ा अच्छा रहेगा हम लोग को। By December we finish our everything, और जनवरी से न्यूज ही नहीं रहेगी, तो हम लोग आएंगे एक दूसरे से हाई लो करेंगे और चलते बनेंगे। क्या है ये देखिएगा, tracing the arc of American exception, India US में ही लिखना है हम लोग को, और लिखना कुछ नहीं है, समझना है बस। आइए आइए समझ लेते हैं। एक्सेप्शनिज्म भारत को काफी दे रखा है यूएस, कहां कहां दे रखा है ये देखते हैं। अगर बात की जाए 1998 की, तो भारत और यूएस के बीच के जो रिश्ते थे वो बिल्कुल ऐसे चले गए थे। फिर 2000 से उठना चालू होते हैं, 2005 में ठीक-ठाक उठते हैं, 2008 तक और उठते हैं, फिर अप्स एंड डाउन चलता रहता है, पर राइज ही कर रहा है, ऐसा नहीं है राइज ही कर रहा है, ठीक-ठाक राइज कर रहे हैं हमारे रिश्ते। और आज भी अगर आप देखें तो with some sort of plateau, कुछ दिन प्लेट्यू रहा है, पर फिर से वी आर राइजिंग। अब इससे कुछ एक्सेप्शनिज्म है जो भारत को दिए, तो एक्सेप्शंस जो भारत के लिए हमेशा चाहता रहा है यूएस, जैसे कि 1998 में हमने जब न्यूक्लियर टेस्ट किया तो बेचारा परेशान हो गया।
2000 2005 आते आते हमें लगभग आप देखेंगे तो यूएस हमारे साथ हो गया और 2008 में हमें एनएसजी का वेवर मिल जाता है, वेवर फ्रॉम एनएसजी, एक लौती कंट्री जिसको ये वेवर मिलता है। 2005 में 2005 में आप समझ सकते हैं कि हमारे रिश्ते बड़े अच्छे हो रहे थे। जो भी वहां का राष्ट्रपति बनता जाता था, चार पांच छह सात, वो सीधे क्या करता था कि भाई भारत देखिए पूरा क्रेडिबिलिटी के साथ काम कर रहा है, इसको वेवर चाहिए। बुश साहब आए, बुश साहब ने सबको फोन किया कि वेवर दो भाई आप, वेवर मिल गया हम लोग को एनएसजी का, तो एक एक्सेप्शन मिला, दिस इज वन एक्सेप्शन। आगे चलते हैं, फिर 2017 की बात है कि फिर आप देखेंगे तो एक काटसा करके लॉ आता है। काटसा, काटसा का मतलब है कि जो मेरे खिलाफ कंट्री है, रशिया जैसे यूएस के खिलाफ, तो मेरे दुश्मन का दोस्त भी मेरा दुश्मन। काटसा, काटसा, अगर मेरे आप दुश्मन से दोस्ती करोगे तो इसका साफ मतलब है कि आप मेरे दुश्मन हो। तो जो सैंक्शन मैं अपने दुश्मन पे लगाऊंगा वही सैंक्शन मैं आप पे लगाऊंगा। तो भारत को डील करनी थी भाई, भारत को कौन सी डील करनी थी? भारत बोला कि देखो आप अपना लगाते रहो, मैं तो एस फोर हंड्रेड की डील रशिया से करूंगा ही करूंगा, आपको जो करना है करो आप। काट सा बोला मेरे दुश्मन के अगर आप दोस्त हो तो मेरे दुश्मन हो, मैं आपसे बात नहीं कर सकता और मैं आपके खिलाफ लॉ लगाऊंगा, सैंक्शन लगाऊंगा। तो काटसा वही सैंक्शन एक्ट था, जो एडवर्सरी है यूएस के, उसके अगर आप दोस्त हैं तो आप मेरे एडवर्सरी कहलाओगे, मैं आपके खिलाफ सैंक्शन लगाऊंगा। चाइना, तुर्की, इनके ऊपर सैंक्शन लगा। भारत बोला हम लेंगे एस फोर हंड्रेड, तुमको जो करना है करो। एस फोर हंड्रेड हमारे पास एक डिफेंस इक्विपमेंट है जो रशिया से लिया गया, एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ हमने लिया। जब हमने खरीद लिया, परचेस कर लिया, तो पहले तो यूएस वाले लोग बोले थे यार मत लो, आप ऐसा क्यों कर रहे हो। हमने बोला चुप, सॉवरेंटी हमारा, इंटीग्रिटी हमारा, नीड हमारा, आप कौन होते हो ज्ञान देने वाले? तो बोला ठीक है कोई बात नहीं, आप लो। डर गया, बोला मैं आपको एक्सेप्शन देता हूं, एक्सेप्शन नंबर टू, कोई बात नहीं आप लो, क्योंकि मुझे आप दिख रहा है रियलिटी कि पाकिस्तान और चाइना आपको परेशान कर रहा है, इसलिए मैं रियलिटी को समझते हुए मैं आपको अलाउ करता हूं। बोला आप कौन अलाउ कर रहे हो, आप चुपचाप अपना जो काम कर रहे हो करो। चलिए अब बात चालू होती है वॉर्स की।
Ukraine Russia war, the Ukraine Russia war. जो रशिया से डील करेगा, ऑयल लेगा, गैस लेगा, प्रोडक्ट लेगा, उसके खिलाफ मैं सैंक्शन लगाऊंगा। भारत ने बोला हम तो अब और ऑयल खरीदेंगे। रशिया ने भाई हमें फोन किया, रशिया ने बोला कि ऐसा है देखो, ईरान इराक से तुम तेल लेते हो, आप लेते हो, इतना महंगा दे रहा है, मैं आपको सस्ते में तेल दूंगा, आप ले लो। इंडिया बोला आपको फोन करने की क्या जरूरत थी, मैं तो व्हाट्सएप व्हाट्सएप खेलता हूं, आप व्हाट्सएप करते तो मैं समझ जाता, फोन का जरूरत नहीं सब चीजों के लिए, मैं आई डू दिस. यूएस को पता चला, यूएस बोला India you can not do this. फिर हमने बोला चुप, फिर क्या दे रहा है, अभी बताया ना कि this is our sovereignty, our need, our integrity, you who are you to talk about this. फिर बेचारा चुप हो गया। रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है, कुछ लोग आके ज्ञान देके गए, हमने साफ बोला हम तो ऑयल लेंगे। एक्सेप्शन नंबर तीन, द ऑयल ट्रेड। तो ये जो आर्क बन रहा है ना कि हर जगह हमें एक्सेप्शन मिल रहा है, वो इस बात का सबूत है कि इंडिया और यूएस के, इंडिया और यूएस के रिश्ते अब शायद इस लेवल पे पहुंच चुके हैं that you have got more of exceptions because US wants you to have or wants India to be there with them. इसीलिए इतना एक्सेप्शन देता जा रहा है। जिस दिन उसको लगेगा एक्सेप्शन देने का जरूरत नहीं है, उस दिन वो खुद परेशान होकर बोलेगा बस अब I can not give it. But जब तक वो इंटरेस्ट क्या है इंडो पैसिफिक, इंटरेस्ट क्या है एशिया, जब तक है उसका वो एक्सेप्शन देता रहेगा। और भारत इतनी बड़ी डेमोक्रेसी है कि कोई भी सामने आएगा हमारे सर झुका के खड़ा होगा हमारे सामने, इतना किसी की हिम्मत नहीं है कि आंख दिखा सके। चाइना वाइना दूर से क्या बॉर्डर से खड़े होकर दूर से ज्ञान देते हैं, इधर थोड़ी ना आ सकते हैं। तो ये कहानी है अभी तक की, और आज के पेपर में बस इतना ही रहा है हमारे लिए। तो आपसे मिलते हैं फिर कल, कल मिलते हैं। और पर्सनल लॉ वाला क्वेश्चन जो है, मतलब जो हम लोग यूसीसी वाला है, वो बड़ा इस बार इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि जितना ये डिवोर्स ये सब है सेंटर इस पर बनाएगा कॉन्करेंट के तहत, पर कुछ इसमें चीजें चेंज होती रहती हैं स्टेट के हिसाब से। This question can be very much there this year. 2024 तक के लिए uniform civil code, India Pakistan, defence, ये तीन चीजों को बड़ा अच्छा कर लीजिएगा, क्योंकि 2024 में यही, यही लगता है। पेपर पढ़ने में दिन लग जाते हैं, नहीं इतना ही पेपर था हमारे पास। भाई देखिए सीएमसी कोड पर आप कोई भी बैच ले सकते हैं, Foundation चाहे Aarambh चाहे, आप कोई भी बैच ले सकते हैं। सीएमसी कोड है, लक्ष्य बैच है हमारा, हिंदी माध्यम में ऑलरेडी चालू हो चुका है, आप इसको भी देख सकते हैं। And you can pay in EMI, you don't have to go ahead with पूरा पैसा एक बार में देना है, आप ईएमआई में भी कर सकते हो। और जरूर लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा इन सेशंस को, ताकि ये दूर दूर तक पहुंचे। We have got the optional things also with us. Mathematics लेना हो, एग्रीकल्चर लेना हो, पबएड लेना हो, ये सब हमारे पास अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। और this, this things are going on in a good fashion. बहुत बहुत धन्यवाद। निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको बस निरंतर रहना है, सफलता खुद आपके पास आ जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Thank you so much, take care, जय हिंद, बाय एवरीवन, बाय बाय।